नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। जम्मू कश्मीर में दो जगहों पर सेना और आतंकियों के बीच एनकाउंटर चल रहा है। राजधानी श्रीनगर के खानयार इलाके में शनिवार सुबह एनकाउंटर शुरू हुआ। सूत्रों के मुताबिक सेना के जवानों को यहां दो आतंकियों के छिपे होने की आशंका है। वहीं बांदीपोरा के पन्नर इलाके में भी सेना के जवानों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ चल रही है। यहां आतंकी जवानों पर रुक रुक कर फायरिंग कर रहे हैं। एनकाउंटर की दोनों ही लोकेशन पर जम्मू कश्मीर पुलिस भी पहुंची। इलाके को घेर कर सर्च ऑपरेशन चलाया गया। इलाके से गुजरने वाले वाहनों की जांच की गई। ड्रोन से भी निगरानी की जा रही है। इधर श्रीनगर के ही रावलपुरा इलाके में सेना का एक जवान एक्सीडेंटल फायरिंग के चलते शहीद हो गया। इससे पहले शुक्रवार रात को बडगाम में आतंकियों ने गैर कश्मीरियों पर हमला किया था। इसमें यूपी के दो लोग घायल हुए, जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। ये बडगाम में जल जीवन प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं। बडगाम आतंकी हमले पर श्रीनगर सांसद रूहुल्लाह मेहदी ने कहा कि इसके लिए केंद्र की भाजपा सरकार को जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। विधानसभा चुनावों के तुरंत बाद हमलों में तेजी आई है। उन्होंने एक्स पोस्ट में लिखा, मजहामा बडगाम में नागरिकों पर आतंकवादी हमले की खबर से दुखी हूँ। पीड़ितों और उनके परिवारों के साथ मेरी सहानुभूति और प्रार्थनाएं। भाजपा सरकार जो सीधे जम्मू और कश्मीर में सुरक्षा को नियंत्रित करती है, उसे इन बार-बार की विफलताओं के लिए जवाबदेह ठहराया जाना चाहिए। साथ ही ये भी पूछना चाहता हूं कि हालिया चुनावों के तुरंत बाद इन हमलों में अचानक वृद्धि क्यों हुई। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।